सब्सक्राइब करें मेरा channel Super Technolgy. Latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएँ।
Welcome to my channel Super Technology. मेरा नाम Mandeep Dullat. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि students ने Google Classroom को कैसे ज्वाइन करना है और कैसे homework and assignment teacher को सबमिट करनी है। दोस्तों, Google Classroom को ज्वाइन करना बहुत ही ईजी है। इसके लिए आपको कोई भी साइन अप या साइन इन करने की जरूरत नहीं है। Students ने Google Classroom को कैसे यूज़ करना है ये देखने के लिए बने रहे मेरे वीडियो के एंड तक।
तो लेफ्ट साइड पे teacher का फ़ोन है एंड राइट साइड पे student का फ़ोन है। पहले हम student फ़ोन को ऑपरेट करेंगे। Student ने अपने फ़ोन से प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे राइट करना है Google Classroom. Google Classroom को इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन में। Google Classroom को इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है और गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। आफ्टर that student ने यहाँ पे अपना जीमेल आईडी सेलेक्ट करना है जिसके साथ लॉगिन करना चाहता है। तो teacher के पास भी Google Classroom का इंस्टॉल होना जरूरी है। जैसे teacher Classroom को ओपन करता है, क्लासरूम को ओपन करने के बाद teacher क्लास सेलेक्ट करेगा। Teacher क्लास सेलेक्ट करने के बाद सेटिंग पे क्लिक करेगा। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद क्लास कोड पे क्लिक करेगा और यहाँ से कोड कॉपी हो जाएगा student को ज्वाइन करवाने के लिए। Teacher किसी भी सोर्स के थ्रू कोड को सेंड कर सकता है, लाइक whatsapp, टेलीग्राम, एसएमएस, किसी भी सोर्स के थ्रू teacher कोड को सेंड कर सकता है। जैसे मैं यहाँ पे whatsapp के थ्रू कोड को सेंड कर रहा हूँ। जैसे teacher यहाँ पे पेस्ट करता है तो अगर teacher कोई और डिटेल लिखना चाहता है तो साथ में यहाँ पे और डिटेल भी राइट कर सकता है, लाइक टेंथ क्लास, नाइन्थ क्लास। तो उसके बाद teacher ने कोड को सेंड करना है। अभी हम student फ़ोन को ऑपरेट करेंगे और whatsapp को ओपन करेंगे जहाँ पे कोड सेंड किया है। यहाँ से student ने लॉन्ग प्रेस करके कोड को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद Google Classroom में जाना है। Google Classroom में जाने के बाद प्लस के साइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे ज्वाइन क्लासरूम पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे कोड को पेस्ट कर देना है और ज्वाइन पे क्लिक करना है। और दूसरी तरफ मैं teacher फ़ोन से भी Google Classroom ओपन कर रहा हूँ और जब teacher पीपल पे क्लिक करेगा तो teacher के पास भी यहाँ पे student शो होंगे जो भी ज्वाइन कर चुके होंगे क्लास में। उसके बाद teacher ने क्लास वर्क को कैसे सेंड करना है, उसके लिए teacher ने क्लास वर्क पे क्लिक करना है, प्लस के साइन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे असाइनमेंट, क्वेश्चन, मटेरियल, टॉपिक की ऑप्शन मिल रही है। जैसे teacher assignment सेंड करना चाहते हो teacher ने असाइनमेंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे teacher ने टाइटल राइट करना है। तो teacher ने जैसे यहाँ पे लिखना है असाइनमेंट फर्स्ट और उसके बाद teacher यहाँ पे ड्यू डेट प्रोवाइड करवाएगा students को कि कब तक student ने जो असाइनमेंट है वो सबमिट करवानी है। जैसे यहाँ पे मैं टुमारो की डेट डाल रहा हूँ। अगर, अगर teacher कोई अटैचमेंट सेंड करना चाहता है जो कोई jpg, कोई pdf, तो teacher यहाँ पे क्लिक करके और फाइल को सिलेक्ट करके सेंड कर सकता है। जैसे ये मैं यहाँ पे सेंड कर रहा हूँ।
जैसे ही teacher कोई jpg या pdf अटैच करता है तो यहाँ पे शो होगी। उसके बाद teacher ने पोस्ट पे क्लिक करना है। पोस्ट पे क्लिक करने के बाद असाइन पे क्लिक करना है। जैसे teacher असाइन पे क्लिक करता है असाइनमेंट पोस्ट हो जाती है। उसके बाद student ने क्लास वर्क पे क्लिक करना है और अभी यहाँ पे रिफ्रेश करके देखना है। जैसे ही student रिफ्रेश करके देखेगा तो यहाँ पे उसे असाइनमेंट रिसीव हो जाएगी और student ने असाइनमेंट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे डिटेल शो हो जाती है, due tomorrow assignment one hundred points, add comments. अगर student कोई कमेंट लिखना राइट करना चाहते हो तो student यहाँ पे कमेंट भी राइट कर सकता है। आफ्टर that यहाँ पे अटैचमेंट रिसीव हो जाती है student को जो भी teacher ने सेंड की है। उसके बाद student ने अपना काम कंप्लीट करने के बाद ऐड अटैचमेंट पे क्लिक करना है। अटैचमेंट पे क्लिक करने के बाद अपने काम को पूरा करने के बाद student ने फाइल को अटैच कर देना या टेक फोटो पे क्लिक करना है। जैसे student ने यहाँ पे ऑलरेडी कोई फाइल सेव कर रखी है और उसके बाद student ने उस फाइल को teacher को सेंड करना है। हैंड इन पे क्लिक करना है। हैंड इन पे क्लिक करने के बाद फिर से हैंड इन पे क्लिक करना है। अगर student कुछ राइट करना चाहता है, student यहाँ पे राइट करके कोई मैसेज भी लिख के सेंड कर सकता है teacher को। और जैसे ही teacher असाइनमेंट पे क्लिक करेगा तो teacher को यहाँ पे पता चल जाएगा कि कितने student assignment सबमिट कर चुके हैं, कितने student पेंडिंग है। और उसके बाद teacher student की डिटेल्स ओपन करेगा और यहाँ पे teacher को student के द्वारा सेंड की हुई अटैचमेंट रिसीव हो जाएगी। और उसके बाद teacher students को कोई सजेशन ऐड करना चाहता है तो यहाँ पे सजेशन राइट करके भी सेंड कर सकता है। अगर अगर teacher को student का कोई काम पसंद नहीं है तो यहाँ से रिटर्न पे क्लिक करके student को फिर से सबमिट करने के लिए भी बोल सकता है। दोस्तों, अगर आपकी कोई Google Classroom या किसी अदर एजुकेशन ऐप के रिगार्डिंग क्वेरी है तो आप मेरी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। अगर मुझे लगेगा कि आपका टॉपिक यूज़फुल है तो मैं उस पर वीडियो भी क्रिएट करूंगा। Thank you for watching. Please subscribe my channel for more technical updates.